नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम मटर की दाल बना रहे हैं। इसके लिए मैंने एक केजी मटर है जिसको मैंने छील लिया है। दो छोटे साइज़ के आलू हैं जिसको मैंने काट करके धो लिया है। थोड़े से धनिया पत्ता है। इधर मसालों के लिए मैंने एक टमाटर, तीन हरी मिर्च, आधा चम्मच गोलकी और आधा चम्मच जीरा लिया है। इस चारों को हम ग्राइंड कर लेंगे। इधर हम तड़का देने के लिए वन फोर्थ टी स्पून जीरा और दो तेज़पत्ता ले लिया है। सबसे पहले हम कढ़ाई को गरम करेंगे। इसमें हम चार टेबल स्पून तेल डालेंगे। जब हमारा तेल गरम हो जाए तो हम जीरा और तेज़पत्ता डाल देंगे। जब जीरा चटक जाए तो इसमें कटे हुए आलू डाल देंगे। मिक्स कर देंगे। बीच बीच में ढक देंगे और मिक्स कर देंगे। इधर हम जो टमाटर लिए थे, टमाटर, हरी मिर्च, इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। इधर हमारा आलू अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसमें हम टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और जो मसाले मैंने पीस के रखे हैं उसे भी डाल देंगे। मिक्स कर देंगे। यहाँ मैं वन फोर्थ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक हमारा तेल सेपरेट ना हो जाए। इधर हम मटर को थोड़ा सा पानी डाल के ग्राइंड कर लेंगे। डाल के मिक्स कर देंगे। इसका कलर धीरे धीरे भूनते भूनते चेंज हो जाएगा। मैंने इसे लो फ्लेम पर 20 मिनट तक भूना है। बीच बीच में मिक्स करते रहेंगे। अब हमारा मटर बिल्कुल अच्छी तरह से भुन चुका है। अब मैं इसमें चार कप पानी डाल रही हूँ। मिक्स कर देंगे। अब हम इसे ढक करके पाँच मिनट तक उबलने देंगे। हमारा दाल बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है।
ये देखिए हमारा दाल रेडी हो गया है। अब हम इसमें तड़का लगाएँगे। मैंने तड़का पैन में एक चम्मच तेल डाला है, वन फोर टी स्पून जीरा डाला है। जब जीरा हमारा चटक जाए तो हम गैस बंद कर देंगे और वन फोर टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे और दाल में डाल देंगे। मिक्स कर देंगे। यहाँ तड़का लगाने से दाल बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। ये दाल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.